कई बार कुछ सबजेक्ट हम जेए में इतना परिशान करते हैं कि बागी दोनों तो ऐसे हंडल हो जाते हैं कि हम बढ़िया मच आते हैं उनमें लेकिन मुझा एक सबजेक्ट है वो हमारे जेए की पूरी जर्णी को इतना सार बना देता है इतना डिफिकल्ट बना देता है कि ह हम पूरा टाइम उसी सब्जेक्ट को कर्स करते रहते हैं तो है गाइज वाइज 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 आप माइज इस इकनूर सिंग अन इन इस वीडियो वी आर स्टार्टिंग और न्यू सीरीज यह शौर्ट तीम वीडियो की सीरीज होने वाली है और क्या होने वाला है इस सीरीज में इसमें हम डिसकस करेंगे सब्जेक्ट वाइज पी सी एम की वीडियो आएंगी आज यह माथमाटिक्स की वीडियो है जिसमें वी आर गूंग तो डिसकास इजी तो दे पॉइंट ऐसे कुछ चीजें जो आप फोलो कर सकते हैं अगर आपक यह माथमाटिक्स को इंप्रूव करके तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लो चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अगर आप बिकुल इन पोइंट को फॉलो करते हुए बढ़िया से स्कूर करना चाहते है अपने जेए में तो लेट अस बिगिन but before that let me tell you about IITJ biggest summer test carnival जोगी completely free of cost test series है 7th June शे, 6PM–7PM यह test series चलने बाली है it is being curated by the best educators at anacademy 30 questions होँगे your us every 60 minutes में and it will help you gauge your preparation अपने preparation को improve करने के लिए and सारे फिक् oks right all the links are in the description तो जल्दी से फिर बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलते हैं आपने पांच पॉइंट्स की तरफ जिनको फॉलो करके आप अपने माथमाटिक्स को ड्रास्टिकली इंप्रूव कर सकते हैं अब यह क्या मतलब हुआ इससे मेरा मतलब है सम पीपल टेंड टू स्टाडी अलॉट ऑफ यह वो क्या करते हैं माथमाटिक्स की बुक्स खोलते हैं एक लाइन पड़ी अपनी सेंगेज में वो मेरे को समझ नहीं आई तो फिर मैं एक फॉर्दर बुक पे चला गया इंटरेट पे चला गया उसके बारे में और सुना एक इक चीज के पीछे पड़े रहते हैं और मतलब त्री को ऐसे ट्रीट करते हैं कुछ लोग जैसे कि बस यह है आल्टमेट जबकि दाट इस नौट तो केस्ट करना क्या एक आगे के पॉइंट में बताते हैं लेकिन त्री से आपकी उतना फाइदा नहीं होने वाला है जितना आपकी प्रॉब्लम्स प्रैक्टिस करने से होने वाला है ठीक है तो डू नॉट गेट स्टक ऑन लॉट ओफ थियोरी बहुत सारा टाइम माथमाटिक्स में थियोरी पे मत लगाया करो कुछ चीज अभी नहीं समझ आरी तो वह प् इसका क्या मतलब है इसका मतलब है आपको माथमाटिक्स को समझ आ जाना चाहिए ठीक है यू शुड नो हाव तो सॉल्व दो प्रॉब्लम आपका दिमाग उस वे में चलना चाहिए जब आप किसी चीज पर दिमाग लगाओगे सोचोगे अपनी तरफ से पूरी कोशिश करो कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने की मुश्किल होती है मातमाटिक्स की प्रॉब्लम ऐसे नहीं होती जे एक लेवल की जो आप मतलब शुरू करें और वो अराम से सॉल हो जाए ठीक है इस बीसिकली अप्रोसेस और इसमें अगर आप बहुत जल्दी सल्यूशन देख लो मा बहुत लोग करते हैं तो यह अगर आप करोगे तो आप बेसीकली सोची नहीं रहें उसके बारे में टीक है यू नीड डेवल अप यौर ब्रें डाटिस बीडिल दिया है जो प्रॉब्लम सॉल्व करने को दिया है उसको आपने सीधाए से अंसर देख लेक रहा है तो हमारा तू लेट अब कुछ लोग क्या करते हैं एक दा भी उल्टा होते हैं पॉइंट नुमर टू से मैं ऐसा होता था यह के अपनी स्टार्टिंग में क्या करते हैं मतलब सल्यूशन नहीं देखना बस जो भी हो जाए खुदी करना है क्वेश्चन तो एक क्वेश्चन में लगे रहो लगे रहो ठीक है और मतलब उसमें कितना टाइम निकल जाता था पूरा मतलब सब कुछ पेंडिंग रह जाता था कोई आपके टागेट सा गोल्स खतम नहीं होंग उसमें अप्रॉक्सेमेटली 3-3.5 मिनिट पर क्वेश्चन पेपर में मिल जाते हैं तो आप तारकेट रखो कि आप पूरे 5-7 मिनिट लगाएंगे उस क्वेश्चन पर लेकिन जब ये 5-7 मिनिट हो गया इवन चलो स्टार्टिं आप कर रहे हो किसी चाप्टर की 10 मिनिट लगा लो एक क्वेश्चन में वांस यू और नॉट आपका भी दिमाग उसमें भी डेवलप होगा बट अगें पॉइंबर पॉइंबर पॉइंट नुम्ट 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 तो सीरा ही नहीं देखना आपने 10 मिनिट इवेस्ट करें इसलिए अपने आपको पूर्ण सेल देखो अपने अपना दिमाग चला लिया लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स होती है और ऐसा गुमा फिर आगे डालते हैं इसलिए आपके मतलब पॉसिबर ही निया है विकुस्ट नुम्ट नुम्ट तो बेस्ट अप्रोच इस 10 मिनिट के लिए क्वेस्टिन सॉल्ट करो मैक्स त अपना कोई टागेट करो और देन लुक अट देखो ज्यादा भी नहीं कम भी नहीं पॉइंट नुम्ट फॉर इतना सिंपल पॉइंट है चुकि आपको शायद कोई स्टार्टर भी बता देगा प्रैक्टिस प्रैक्टिस अलॉट माथमाटिक्स इस बन सब्जेक्ट दाट सेजग्यक्त चुकित इतनी सुक्यन única चैसे मतलब आपकी इतनी वुग्स आं आपके इतनी परोब्लमस है जही की इतनी रिसोर्स ईकी प्रीडबूर्स önce people 5 another important point note down note करो क्या चीज़ें आप गलत कर रहे हो ठीक है कोई भी आप mathematics की book solve कर रहे हो एक छोटा सा notepad ले लो एक छोटी सी notebook ले लो जहां पर आप उस chapter के चोटे-चोटे या तो concepts लिखो जो आपको अच्छे लगे उस problem के या अपनी गलतिया लिखो जो आप शायद गलती paper में कर दो ठीक है इससे क्या होगा एक concise तरीके से you will have basically जिसको कहते है ना एक पूरा summary मिल जाएगा आपको and you will be able to identify the problems जो आपको हो रहे थी you will be able to identify the concept चान अच्छी जीज़न जो आपने उस book में सीखी बहुत ही जल्दी वरना फिर क्या होगा अभी नोट नी करोगे problem mathematics but something which has to be remember a point which you must never forget is कि mathematics को अपना mathematical acumen अपनी mathematical ability develop करना is a slow process very slow process time taking है बहुत सारी patience मांगता है it is a slow process लेकिन it is worth it ठीक है तो get started ठीक है थोड़ी से setbacks आएंगे बहुत-बहुत time questions नहीं होंगे लेकिन मैं हमीशा यहीं बोलता हूं एक बार फसेगा तूसरी बार फसेगा तीसरी बार फसेगा चौथी बार पांच्वी बारो हो जाएगा खुद हो जाएगा ठीक है तो यह को follow करके strong कर लो अपनी mathematics को I will meet you soon with another video and hopefully अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी थी तो आपने like button दबा दिया होगा और subscribe कर लिया होगा thank you so much for joining in have a great day stay safe keep healthy all the very best bye-bye